SSB के द्वारा पकड़ा गया मानव तस्कर गिरोह। नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar Aar Paar और मैं हूं आपके साथ भूपेंद्र कुमार पांडे। जब से रक्सौल बीरगंज के बीच बने मैत्री पुल पे SSB को लगाया गया है, लगातार मानव तस्कर पकड़े जा रहे हैं। जी हां, मैं आपको बता दूं, कल 29 तारीख को हवाई अड्डा रोड से फिर एक मानव तस्कर को पकड़ा गया। तीन व्यक्ति थे, मोहम्मद असलम, मोहम्मद समीउल्लाह और मोहम्मद नौशाद। तीनों मिलकर के बदला हुआ नाम मनीषा कुमारी को काठमांडू लेकर गए थे और काठमांडू से फिर लेकर के आ रहे थे मोतिहारी और कोर्ट में जाकर के कोर्ट मैरिज करने वाले थे। हालांकि बच्ची नाबालिग थी, लेकिन उसका आधार कार्ड भी नया बनवाया गया और उसमें एज बढ़ाया गया शादी करने के लिए। लेकिन मैं आपको बता दूं, आज से 20 दिन पहले चिरैया थाना में एफआईआर कराया गया कि मेरी बच्ची को कुछ लोगों के द्वारा अपहरण कर लिया गया है। सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि मोतिहारी में एक जीएस स्कूल है और बताया जा रहा है कि असलम का सगे चाचा का वह स्कूल है। उसमें उस लड़की को, लड़की के ऊपर एक साल से असलम के द्वारा निगाह जमाया गया था और बहला फुसला करके प्यार के जाल में फंसा गया और उसके बाद कैसे वह लड़का लेकर फरार होता है, काठमांडू जाता है। और जिसमें यह भी बताया जा रहा है कि विक्रम नाम का कोई आदापुर का लड़का है जिसने तीन हजार रुपया भी लिया है उसको बॉर्डर पार कराने में और उसको नेपाल भेजने में। लेकिन सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, मानव तस्कर रोधक इकाई के इंस्पेक्टर मनोज शर्मा जी के द्वारा उस व्यक्ति को कल उनतीस तारीख को हवाई अड्डा रोड में पकड़ लिया जाता है और उसके बाद हरैया थाना को सौंप दिया जाता है। हरैया थाना क्या, हरैया थाना चिरैया थाना को कंफर्म करता है, चिरैया थाना आकर के तीनों को ले जाता है। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं, जब काउंसलिंग के लिए प्रयास संस्था के आरती कुमारी को बुलाया गया तो अब जाकर पूरा क्लियर मालूम चला कि यह लड़की नाबालिग है और कैसे इस बच्ची को फंसाया गया था प्यार के जाल में और कैसे नेपाल लेकर भागे थे और उसके बाद कैसे इसका आधार कार्ड में डेट बढ़ाया गया और कोर्ट मैरिज करने की तैयारी शुरू कर दी गई। लेकिन सारे कारनामों पे मनोज शर्मा ने पानी फेर दिया और रंगे हाथों तीनों को पकड़ करके। तो आप भी सावधान हो जाइए, अगर आपके भी बच्ची किसी स्कूल में पढ़ती हो तो विशेष रूप से ध्यान दे, समझाया करें कि कभी भी प्यार मोहब्बत के चक्कर में न पड़ें और अनजान लोगों से बात न करें, क्योंकि वह लड़का जो असलम बताया जा रहा है लड़का, वह लड़का उस स्कूल का विद्यार्थी भी नहीं है। कैसे बाहर से आता है और बाहर से उस लड़की पर डोरा डालता है, डोरा डालने के बाद कैसे उस लड़की को लेकर फरार हो जाता है और वो भी नौवां क्लास की लड़की तो नाबूझ होती है, उसको कैसे आप बढ़ा फुसला लेंगे यह कोई गारंटी नहीं है। तो चलिए आप देखते रहिए और शेयर करते रहिए। जय हिंद।